हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जो है मैं आप लोग को सिखाने वाला हूं कि आप भी अपने सैमसंग के किसी भी फ़ोन को कंप्यूटर में कैसे तब्दील कर सकते हैं। तो आप भी करना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और जो है चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर लीजिएगा और हमारे स्टेप्स को फॉलो कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप जो है अपनी स्मार्टफोन की सेटिंग्स में आएंगे। सेटिंग्स में आने के बाद जो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिस्प्ले का, आप डिस्प्ले के ऊपर क्लिक करेंगे। ये मेरा जो न्यू वर्जन का फ़ोन है, मैं आपको न्यू फ़ोन में करके दिखा रहा हूँ। आपका किसी भी फ़ोन में यह काम करेगा और न्यू में तो बहुत जल्दी काम नहीं कर रहा था, मैं आप लोगों के लिए सेटिंग्स लाया हूँ। यहाँ पे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा होम स्क्रीन का, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक कंप्यूटर लॉन्च का और यहाँ पे जो वन यू आई होम। तो आपको सेकंड वाले के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, अभी मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए मेरा फ़ोन जो अभी फ़ोन है, कंप्यूटर नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। चलिए मैं आपको अब कंप्यूटर करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं जो है वापस से यहाँ पे कर लिया हूँ कंप्यूटर लॉन्चर। तो ये आपको जो ऑलवेज के ऊपर सेलेक्ट कर लेनी है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा फ़ोन जो है हंड्रेड परसेंट कंप्यूटर में तब्दील हो चुकी है। तो आप भी इसी तरीके से अपने किसी भी स्मार्टफोन को जो कंप्यूटर में तब्दील कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं सारा कुछ जो कंप्यूटर की तरह ही आ रहा है और कंप्यूटर की तरह ही आप इसे ओपन कर सकते हैं, कोई भी चीज़ यूज कर सकते हैं, माउस कनेक्ट कर सकते हैं और कंप्यूटर पूरा का पूरा कहे तो कंप्यूटर ही बन गया है। ये मैं आपको ले जाकर के सेटिंग्स में अपना दिखा दिया हूँ। तो आप भी इसी तरीके से अपने भी स्मार्टफोन में कर सकते हैं। तो आपको करने के लिए बेसिक से क्या करना पड़ेगा, चलिए आप जो एक सेटिंग्स को करेंगे ही करेंगे और आपको वीडियो छोड़ के अभी नहीं जाना है, क्योंकि वीडियो छोड़ के जाएंगे तो आप नहीं देख पाएंगे। तो आपको मैं बता देता हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में मैं एक एप्लीकेशन का लिंक दे दिया हूँ, बस आपको उस एप्लीकेशन को जो है इंस्टॉल कर लेनी है अपनी स्मार्टफोन में और कुछ भी नहीं करनी है। जैसा कि मैं आपको एप्लीकेशन दिखा देता हूँ कि आपका एप्लीकेशन कौन सा है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुका हूं और यहाँ पे एक एप्लीकेशन का नाम है कंप्यूटर लॉन्चर। तो मैं आपको इसी एप्लीकेशन का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप जाकर के डिस्क्रिप्शन में चेक करेंगे तो इसी एप्लीकेशन को आपको जो है अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल कर लेनी है। इसके बाद जो आप सेटिंग्स में जाकर के करेंगे तो ये आपका जो हमेशा के लिए कंप्यूटर बन जाएगा और ये ऑलवेज रहेगा। ऐसा नहीं कि आप जब तक एप्लीकेशंस को ओपन करेंगे तब तक ही रहेगा, हमेशा के लिए रहेगा। वीडियोज को मेरे अच्छे रैंक पे व्यू कराइए और चलिए वीडियो का आज के यहीं पे एंड करते हैं। कैसे लगी आप लोग का वीडियो कमेंट करके बताइएगा।